रूमर्स है कि आमिर खान की आने वाली फिल्म दंगल में कंगना रनौत उनकी बेटी का जी हाँ आपने ठीक सुना कंगना रनौत आमिर खान की बेटी के रोल में नज़र आने वाली है दंगल revolves around the life of a wrestler Mahavir Singh Pogat played by आमर खान और कंगना उनकी बेटी गीता पोगत के किरदार में दिखेंगी गीता पोगत भारत की पहली महिला कुष्टिबास हैं जिन्हें उनके पिता ने ट्रेनिंग दी थी फरा खान के नए टीवी शोव फरा की दावत के एक एक एपिसोड में शारुख खान भी नज़र आएंगे Reports suggest that शारुख शोव पर अपनी पसंद का कोई पकवान बनाएंगे According to sources, this is not just a regular cookery show but will be a mix of food and guvshab And knowing फरा, we can expect a lot of gossip and humor too Speaking after being discharged from hospital, Sonam said It was basically a respiratory infection at Paraty 5 I was in hospital for 4 days Comedian Kapil Sharma is making his Bollywood debut with Avaaz Mastan's He was recently shooting in Rajasthan when he got mocked by his fans He was filming a song sequence with Simran Korn Mundi जब भीड इतनी बढ़ गई कि शूटिंग रोक देनी पड़ी बाद में Kapil ने Twitter पर लिखा इतना प्यार मिला किशनगर में के काम ही नहीं करने दिया How sweet, lots of love खबर है कि मेगना गुलजार की आने वाली फिल्म तलवार की स्क्रिप्ट में बदलाव किये जा रही है According to our sources, यह फिल्म Noida के आरूशी मर्डर केस पर बेस्ट है इसी subject पर हाली में रहसे नाम की फिल्म भी रिलीस हुई और यही बजा है कि तलवार की स्क्रिप्ट में चेंडिस किये जा रहे है तलवार में इर्फान खान और तबू में लीड में है This is all for now Bollywood की नई खबरों के साथ मैं खल फिर लेकर आऊंगी Bollywood Buzz in 2 Minutes